Zingy Study में आप सबका स्वागत है फिर से एक नई उमंग के साथ, एक नए लेसन के साथ। आज की क्लास है advance structure के बारे में। अपनी डेली लाइफ में कुछ ऐसे सेंटेंसेस तो बोलते ही हैं, जैसे कि उसे खेलने की धुन सवार है, उसे सुबह में अखबार पढ़ने की धुन सवार रहती है, उसे कमाने की धुन सवार रहती है। इन सभी सेंटेंसेस में की धुन कॉमन है। आज की क्लास है इसी स्ट्रक्चर के बारे में। इसके लिए जो रूल फॉलो होगा वो है सबसे पहले subject plus helping verb. Helping verb tense के अकॉर्डिंग लगाएंगे। यदि टेंस प्रेजेंट में है तो is M R subject के अकॉर्डिंग, और यदि पास्ट टेंस में है तो वॉज या वर, यदि फ्यूचर में है तो विल। इसके बाद obsessed with plus be first plus I N G. बेहतर समझने के लिए कुछ एग्जाम्पल से समझते हैं। उसे खेलने की धुन सवार है, ये सेंटेंस प्रेजेंट में है। सबसे पहले आएगा सब्जेक्ट ही, इसके बाद ही के साथ हेल्पिंग वर्ब आएगी इज, और इसके बाद obsessed with, और इसके बाद खेलने की English होती है प्ले, प्ले में I N G लगा देंगे प्लेइंग, ये हो जाएगा he is obsessed with playing. एक और एग्जाम्पल है, उसे सुबह में अखबार पढ़ने की धुन सुबह सवार रहती है। He is obsessed with reading newspaper in the morning. Now move on to our next example. में पैसे कमाने की धुन सवार है। यहाँ पर सब्जेक्ट आएगा तुमकी English you, you के साथ आएगा हेल्पिंग वर्ब are, फिर आएगा obsessed with, और कमाने की English होती है अर्न, अर्न मनी, ये हो जाएगा you are obsessed with earning money. उसे मूवी देखने की धुन सवार थी। ये सेंटेंस पास्ट टेंस में है और पास्ट टेंस में वॉज या वर का यूज़ किया जाता है। ही के साथ वॉज आएगा, ये हो जाएगा he was obsessed with watching movie. यदि आज की क्लास अच्छी लगी हो और इससे कुछ सीखने को मिला हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।